देश आज अपना 75 गंतंत्र दिवस मना रहा है भारत की रास्टी राजधाने दिल्ली में प्रधान मंत्री नरीद्र मोदी सबसे पहले वार मैमोरियल पहुँचे जहाँ पर पीम नरीद्र मोदी ने शहीदो को शद्धांज ली दी साथ ही दो मिनिट का मौन भी रखा इसके बाद वे गंतंत्र दिवस की परेड में शामिल होने के लिए कर्तब वे पत पर पहुँचे वही उदर राजपती भवन में द्रौपती मूर्मू फ्रांस के प्रेसिडेंट एम्मैन्वल मैक्रो और बग्गी पे सवार होकर कर्तब वे पत पे पहुचे जहाँ पर आपको बता दे कि सन 1984 के बाद पहली बार कोई रास्टपती गंतंत्र दिवस कारिक्रम के लिए बग् लोकतंत्र की मात्र का है परेड का आगा सौ महिला म्यूजिशन ने शंक नगारे और दूसरे पारंपरिक वादियंत्रों के साथ किया तो वहीं सौ महिलाओं ने अपने पारंपरिक पहनावे लोकनित्य किया जहाँ पर फ्लाइपॉस में एरफोर्स के क्यावन एयरक्राफ् 29 फाइट फाइट प्लेइन साथ च्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट और 9 हेलिकॉप्टर और एक हैरिटेज एयरक्राफ्ट भी शामिल रहा फ्लाइपॉस से पहली बार फ्रांस्तसी सेना के राफेल भी शामिल हुए इस साल का गंतंत्र दिवस विशेश इसलिए भी रहा क्यो में तीन सेनाओं की साथ महिलाएं शामिल है इस ट्राइ सर्विस टुकडी का नेत्तव भारत सेना की कैप्टन शरण्या रावन निकिया है जहां पर परेड में 16 राजियों के इंद्रशाश्रित प्रदेशों और 9 मंत्रालियों की जहाकी दिखी है झाल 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 झाल